अलो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है विकास खुपता आप देख रहे हैं PNS इंस्टिट्यूट यूटूप चैनल दोस्तों आगे हम निशनल जियोग्राफिकल रिसर्च इंस्टिट्यूट NGRI की जो भैकेंसी है उसके बारे में बात करेंगे दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और साथ ही बेल आइकन को दबा दे क्योंकि हम ऐसे ही नए भैकेंसी के अपडेट आपके लिए लाते रहते हैं तो चलिए ओफिसियल नोटिफिकेशन से देख लेते हैं कि क्या भैक वैकेंसी के लोकेशन की बात करें दोस्तों तो यह आपका लिए अच्छा एक जॉब माना जा सकता है जिनको जियोग्राफी वाले सेक्षन में इंट्रेस्ट हो दोस्तों किस-किस चीज के लिए वैकेंसी है वो मैं आपको बताऊं तो जूनियर सेक्रेट्रियर एसिस्टें अपप्लेकेंसी है ठीकर डेट की बात करें इंपर्टेंड डेट की तो 13 नो से स्टार्ट है आपका अपलिकेशन और पंदरह दस तक आपक अपलिकेशन रहेगा यैनि कि 15 दस तक आप आनलाइन अपलाई सकते हो पोस्त की बात करें दोस्तों जुणियर सेक्रेट्रीयर एस इस्टी का पोस्ट है और जुनियर इस्ट्रिनोग्राफर का एक पोस्ट है यानि कि टोटल वैकिंसी साथ है हमारे पास लेवल पे की बात करें दोस्ट तो 19,900 से 63,200 तक आपका पेमेंट होगा और इस्टेनोग्राफर में 25,500 से 81,100 पेमेंट होगा ठीक यहाँ पे देखिए टोटल पेमेंट 32,600 यहाँ पे टोटल पेमेंट 43,300 और सट इसेंसिल क्वालिफिकेशन की बात करें तो 10 प्लस 2 चाहिए यहाँ पे 10 प्लस 2 और साथ यह इस्टेनोग्राफर इस्टेनोग्राफ ही आपको आनी चाहिए एज लिमिट की बात करें दोस्तो तो 28 साल है आपका हाईए डेज लिमिट ठीक है नेक्स्ट बात कर लेते हैं दोस्तो आपको बेनिफिट क्या क्या मिलेंगे इसके अंदर बेनिफिट की बात करें दोस्तो तो आपको डियरनेस अलावेंस मिल जाता है हाउस रेंज अलावेंस मिल जाता है, ट्रांसपोर्ट अलावेंस मिल जाता है, जो कि बहुत कम जॉब्स में मिलती है, आपको ट्रांसपोर्ट अलावेंस भी मिलेगा, medical expense, live travel, house building advance are available है ठीक है national pension scheme भी आपको दिया रहता है तो बगलाब को आप यह समझे कि यह central government का job है पहुंत ही सटीक और अच्छा job है जो कि आपको हर्थ तिरह से beneficial है बात करें दोस्तों हम next बात कर लेते हैं age limit की बात हो गई है कि 28 साल आपका age limit है और उसके बाद अगर SC, ST, OPC से हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको age का relaxation भी दिया जा रहा है selection कैसे होगा दोस्तों selection जो होगा return test और skill test दो मेर्धियम से लिया जाएगा on the basis of higher education qualification than the minimum prescribed in the advertisement selection की बात यहाँ पर देखिये दोस्तों junior secretary assistant के पोस्ट के लिए return e jam और computer test लिया जाएगा उसी तरह junior astronographer के लिए return e jam और computer test लिया जाएगा English typing की बात करें दोस्तों कितना आपका air speed होना चाहिए तो 35 word per minute होना चाहिए आपका English typing या फिर Hindi typing 30 word per minute ठीक है दोस्तों जो इजाम सोंगे return e jam मुझके scheme की बात कर ले दोस्तों तो return e jam आपका total 200 marks का होगा और धाई घंटे समय दिया जाएगे ठीक है standard class 12 का होगा और या CBT यानि computer based test होगा और multiple choice यानि की objective test होगा आपका English और Hindi दोनों में रहेगा ठीक total question paper 1 जो होगा उसमें mental ability test होगा 100 question रहेंगे 200 marks के जिसमें negative marking आपका नहीं है तो ये एक अच्छी बात है कि आपके jam के लिए negative marking नहीं है mental ability test में आपके दोस्तों general intelligence यानि की total आप ये समझे की reasoning और मैत दोनों लिया जाएगा आपसे ठीक है part 2 की बात करें तो इसके लिए आपको time alerted 1 hour और paper 1 के लिए आपका time alerted था 90 minute यानि कि देर घंटे उसमें समय लगेंगे एक घंटे इसमें 100 question वहाँ पुछा जा रहा है यहां से GK से 50 question पुछे जाएंगे जिसके maximum marks देर सो रहेगा और एक number का negative marking है यानि कि 1 by 3 ठीक है 33% negative marking है बहुँ जादा negative marking हाड़ी है अपर अधिकतर ही जामत में 25% negative marking रही है English language में भी बात करें तो 50 number के होंगे जिसके में 500 marks sorry 50 question होंगे 500 marks के होंगे 1 negative marking होगा आपका ठीक है second paper जो आपका लिया जा रहा है वो उसी candidate का evaluation होगा जो कि पहले paper में paper 1 में cut off पार कर गया होगा तो यह बात आप ध्यान रखेंगे paper 1 सिर्फ quality screening के लिए है और paper 2 से आपका final selection होगा आप apply कैसे कर सकते हैं दोस्तों application देने के लिए आप www.njri.org.in के website पर जा सकते है उसके बाद instruction page में जाएंगे before applying वहाँ पर आपको 100 रुपए इसका payment fee आपको कितना करना है 100 रुपए आपको payment करना है application fee के तरफ ठीक है next हम बात कर लेते हैं दोस्तों कि आपका documents क्या के upload करने परेंगे documents में 10th class का mark sheet 12 का mark sheet degree आपने कार रखा है तो इसका mark sheet इन उसी चाहिए अगर आप कहीं पर जॉब करते हैं साथी cash certificate short hand certificate अगर applicable है तो और भी सारे documents लगेंगे आपको तो दोस्तों ये था हमारा vacancy का पूरा details साथ vacancies है और जोकी बहुत ही अच्छी vacancies है तो अगर आप इसके लिए available है तो जरूर से जरूर apply कर सकते हैं असर करते हूं दोस्तों आपको हमारा वीडियो पसंद आया अगर और भी vacancy के delay update आप पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब पर ले क्योंकि मैंसे ही नए अपडेट डेली लाते रहते हैं आपके लिए तरनेवा दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में